पब्लिक टीवी आपकी आवाद हैनोई ने अपने 10 साल के साले को गोली मार दी गोली बालक के पेट में लगी कंभीर घायल बच्चे को एंबुलेंस भी नहीं मिली परीजन बाइक से बच्चे को इलाज को गुर्णोर अस्पताल ले गए कंभीर घायल मासुं को अलीगा ड्रैफर कर दिया गया इधर सीयो अशोक कुमान सिंग ने बताया कि विवाद पैसे के लेन देन का है आरोपी बिरेज ससुर को मानने आया था बच्चा बीच में आ गया उसे गोली लग गई मुकदमा दर्श कर अवश्य कारेवाई की जा रही है तो यह गोली घर में घुशके मारी थी अब तुम कहां हो इस समय अब तुम कहां हो इस समय आज सुमा करी शायार होगी अब शुचना मिली कि ग्राम तोता पूर्ट थाना अंतरगत गुंड़ोर में एक शिव नरायन नाम का आदमी है जो उसके लड़की साधी आठ सार पहले हुई थी लड़की का नाम कम्रेश कुमारी है वो लड़की भी बिमारी से पंदर जिन पहले मर गई थी तो आपस में तो ने समयोता करके लड़के वालों को पांचला कुर्पया देने की बत्ता हुई थी चार लाग उर्पया उसी कांदे प्रधान क्या जमा था शिव नरायन के कहना था कि जब लिखा पड़ी हो जाएगी तो उसके हम पैसा तुल को दे ले गए इसके उसका दमात नहीं माना आज सुपा आया है और शिव नरायन को मार्ने के लिए आया था लेकिन उससे से नहीं से लिखा पड़ी होने के बाद ही हम आपको पैसा देंगे पैसा जमा हुआ था उसका गाओ में पुदान गया रखा था जब बच्चे को गोरी लगी है तो तुरंत लोग यहां से सीची को नौर लाया है सुचना के आदार पत्रत्काल इस्पेक्टर गुनौर और म मैं हाँ स्वीट का लोग पहुंची लक्टर से बात करके उसका यह वह तुरंत फौनी इलाज करके आप इसको अलीगर्द मेटिकल काली वीजिए वहां से तुरंत रिफर कर दिया गया है बच्चे को